एक, दो, तीन, चार, छे थे के पांस थे डीजी उदर, यहां देख लेते हैं न अभी, ट्रांसफार्मर, छे डीजी के उदर दे रखे थे, ठीक है, तो यहां छे डीजी के इसाब से ही सब दिया हुआ है, ठीक है, यह बही, किलोवाट और पार फेक्टर के मीटर हो गए, यह हूटर है, बजर बोलते हैं इसको, अगर कोई फॉल्ट होग चूई, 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 चूई अईई गरेगा, ठीक है, यह, sinconizing, डीजी को ऐटो-synchronizing, यह sinconizing relay है, यह sinconizing system बोलेंगे, ठीक है, यह भी PLC में चलाना है, या manual चलाना है, पहला, सेलेक्टर स्विच, यहां पर है solo में चलाना है या parallel में चलाना है यहां पर आ गया कुछ सा निजी को master बनाना है क्या करना है वो यहां से करते हैं यह kwh वगरा उसमें जो भी रेडिंग दिखती है इसके इंदर दिखेगी यह emergency switch है यह master बनाने का switch यहां पर दे दिया है कोण से इसी को master बना मास्टर का मतलब है सपोज मेरे पास पांच च्छे इदर की लाइट जाती सबसे पहले कौन सा चले उसके बाद कौन सा चले तो वह function होता है यह यह इस टार्ट लिखावाए डीजी वन स्टार्ट डीजी वन स्टोब डीजी टू डीजी त्री डीजी शिक कि डीजी की स्पीड कम जब्स निएक परहिए तो उपर-णींश अनसे वहां से यह मै 적 खराहिए थीकर हएग एगसलज स्टार्ट का है है मैंने बोला वाल्टेज अ chicks उसका फ्रिक्वेंसी और फेश्वेंज तीन चीजीं मैं चौना चाहिए उसकी यह अमारे TNC लगे हुए हैं ट्रिप न्यूटल क्लोज लगे हुए हैं यहीं से फिर मैं क्या करूँगा उसको ब्रेकर को ऑपरेट कर दूँगा ठीक है यह अनॉसेटर पैनल लगा हूँ अनॉसेटर क्या मतलब हुआ अगर डीजी में हाई वाटर टंप्रेचर का और यहीं यह अमारा SLD बनी हुए है SLD में एक सेकिन में मैं समझ में आ गया है यहाँ पर 6 लगे हुए है ठीक है और यह एक दो तीन चार चार ट्रांस्फार्मर लगे हुए हैं और नो बस कपलर लगे हुए क्यों यह हैं डीजी लगे हुए हैं डीजी की सप्लाई देदी बस कपलर है ना SLD इस एशल्डी यह यह में बस बार है इदर यह देखें यह पूरी में बस बार है कि ब्रेकर बस बस मूझे अवन आफ कर दिया तो इदर की सप्लाई इदर की इदर है इसको कर दिया तो यहां से तूट जाएगी यहां लिखा हुआ है दिखा भुआ है यह नीचे भी लिख़ा हुआ है ट्रासफार्न् Copा one थीक है तो थीक है किसी को पूछना है वैसे ऐसा सिस्टम जल्दी मिलता नहीं है मैनूल सिस्टम होता है और होग गएगा तो आपको जाते ही कोई हैंड़ोर करेगा नहीं नया बंदा आता है वो 15-10 दिन उसकी टेस्टिंग होती है उसके बाद में उसको देते हैं चीजी करने को ठीक है यह यह अनॉसेटर बताया न कोई भी फॉल्ट आएगा तो यह जलने लग जाएगा यह जलने लग जाता है इसमें च्यार बटन दे रखेंगे टेस्ट दे रखा हैं म्यूट बजने लग गया तो म्यूट कर दूँआ पहले तो उटर को बंद करूँ शांती थोड़ी सी होएगा चूचू कर रहा है फिर फॉल्ट को बुझे पता लगए एक्सेप्ट कर लेंगे फिर रीसेट कर देंगे यह एक यह यह डार्क लएंप वही जब हम मैनमल सिंकोनाजिन्ग करते ना उस दोराण के लिए हैंगे ठीक है इसको बोलते डार्क लेंप प्रोसेजर वही जैसे दोनों की लाइट यहांपर आती है जब हे वह यहांसे कुमाते ना तो वह सप्लाई इदर वह आती है जब दोनों वल्ब हमारे बंद हो जाएंगे बल्ब हमारे बंद हो गए उसके लिए यह उसको गर्मी लगती है उसके लिए और कुछ ठीक है इतना ही है इतने की जुरूत नहीं पड़ेगी आप लोगों